आज हम जो एक्सप्रेशन करने जा रहे हैं वह बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन गाइस जिसे आप राइटिंग प्लस स्पीकिंग में यूज कर सकते हैं तो एक्सप्रेशन का नाम है इट हैज बीन सीन सबसे पहले देख ले कि यूज कहां पर होगा जब भी आप कहते हैं गै जे देखा जा चुका है कि आजकल इंडिया में बहुत ही लोग अने इंप्लोईड है इसकी इंग्लिश होती है इस जो भी संटेंस आप इस से स्टार्ट करना जाते हैं तो आप वहाँ पर इस बीन सीन का यूज करेंगे इंग्जमपल गैस हम देखते हैं इस बीन सीन के बा जे चीज देखा जा चुका है कि ज्यादा तर लोगों को हाइर करती है जिसके पास experience है जो एक wise formation होती है it has been seen और इसका अगर आप यूज करेंगे so you will get higher band score and speaking में भी आप इसका यूज कर सकते हैं आप जहां पर भी इसका यूज करना चाहो so I hope guys यह अपने सीखा होगा और guys task 2 की example थी जो मैंने अभी दी थी और तीसरी example देखते हैं आप इसे introduction और for example में भी guys it has been seen का यूज कर सकते हैं अगर आप example में इसका यूज करना चाहता है तो कैसे करेंगे बताता हैं guys for example it has been seen that most of the people nowadays go to restaurant rather than cooking food at home so guys इस तरह की example जो है it has been seen से आप start कर सकते हैं और introduction में भी अप it has been seen का यूज करते हैं जहां भी आपको सेट पहते हैं it's up to you that how you use it so okay guys जो छोटी सी जो वीडियो थी I hope के जो बेनिफीशल है आपके साथ इस चीज को रख टाल गारो guys के it has been seen की हिंदी होती है जे देखा जा चुका है जा जे देखा गया है and guys like कीजिए इस वीडियो को और share कीजिए अपने friends के साथ अगर आपको जे it has been seen वाली वीडियो अबने आपके साथ जोसे वीडियोग से हाव जैसे थीजेचे में जैसमी को जेखा जाय जाने एल्सी की के साथ जाल